पे देखिए जो आपके CTET परीक्षा में, ठीक है, आपके बालविकास एवं शिक्षाशास्त्र से जनवरी यानी 17 जनवरी 2022 को जो एग्ज़ाम हुए थे उसके जो क्वेश्चन पूछे गए हैं टॉप 50 क्वेश्चन, उसको हम इस वीडियो में शामिल किए हैं, ठीक है। तो वेरी इंपॉर्टेंट है, पिछले साल के हम question paper को देखते हुए आगे की रणनीति तय करेंगे, ठीक है। तो आइए देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन, साथ में आप भी सॉल्व करते रहिए, ओके। सो फ्रेंड, यहाँ पे पहला क्वेश्चन है बालविकास एवं शिक्षाशास्त्र से, ठीक है। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर देने के लिए सही विकल्प चुनिए। यहाँ पे है बालकों के व्यक्तिगत विकास डैश, ये चार ऑप्शन आपके सामने है। तो देखिए यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी यानी ऑप्शन तीसरा, ठीक है, के लिए कुछ हद तक पूर्वानुमान लगाया जा सकता है, परंतु सभी बच्चों के विकास की दर अलग-अलग होती है, ठीक है। बालकों के व्यक्तिगत विकास के लिए कुछ हद तक पूर्वानुमान लगाया जा सकता है, परंतु सभी बच्चों के विकास की दर अलग-अलग होती है तथा प्रत्येक बच्चा स्वयं में अनोखा होता है। कुछ बच्चों में अगर बात करें तो विकास तीव्रता से, जबकि कुछ में क्या है, मंद गति से होती है, ठीक है। प्रत्येक बालक अपनी योग्यता यानी क्षमता और बुद्धि एवं स्तर के अनुरूप विकास करता है, ये ध्यान दीजिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट है, ओके। चलिए अगला क्वेश्चन है, ध्यानपूर्वक देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? क्वेश्चन नंबर टू, देखिए अब यहाँ पे जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी यानी तीसरा, विकास एक सतत प्रक्रिया है, ठीक है, जो जीवन पर्यंत निरंतर चलती रहती है। विकास की इसी प्रक्रिया में बालक का शारीरिक, मानसिक, क्रियात्मक, संज्ञानात्मक एवं भाषागत, अगर हम बात करें तो संवेगात्मक एवं सामाजिक विकास होता है, ठीक है। यहाँ पे देखिए सामान्यतः क्या है, बालक में क्रमबद्ध रूप से होने वाले सुसंगत परिवर्तन की क्रमिक श्रृंखला को ही विकास कहते हैं। प्रसिद्ध विद्वान अरस्तु ने विकास को परिभाषित करते हुए कहा कि विकास आंतरिक व बाह्य कारणों से व्यक्ति में परिवर्तन है, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट। तो यहाँ पे option C is right option होगा, ठीक है। ये सारे क्वेश्चन पिछली बार आ चुके हैं, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, बच्चे अपने समाज के बारे में ज्ञान रहने के कौशल मूल रीतियां किससे सीखते हैं? ऑप्शन ए आसपास यानी आस पड़ोस से, ऑप्शन बी धर्म, option C school, option D समकक्षीय समूह, ठीक है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन आपके सामने है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये आपके 17 जनवरी 2022 में जो टेट एग्जाम हुआ था उसका क्वेश्चन है, ठीक है। देखिए किस तरह से क्वेश्चन पूछे गए थे। सो यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा option four, A B C और डी, ठीक है। तो ये चारों ऑप्शन क्या है, बिल्कुल सही होंगे।
चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर कि जीन पियाजे के सिद्धांतों के अनुसार अनुकूलन किन दो मूल प्रक्रियाओं को समाहित करता है। क्वेश्चन नंबर फोर, देखिए यहाँ पे जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन ए, ठीक है, समायोजन एवं समावेशन। देखिए प्रसिद्ध मनोवैज्ञानिक जीन पियाजे के सिद्धांतों के अनुसार अगर हम बात करें तो अनुकूलन दो मूल प्रक्रियाओं यानी समायोजन व समावेशन को समाहित करता है। बच्चों में दुनिया के बारे में समझ विकसित करने की क्षमता होती है। उनमें वातावरण की अगर हम बात करें अनुरूप स्वयं को ढालना अनुकूलन कहलाता है, ठीक है। बच्चों में वातावरण के साथ सामंजस्य स्थापित करने की बेहतर क्षमता होती है। जब बच्चा अपने पुराने स्कीमा अर्थात ज्ञान में परिवर्तन करना प्रारंभ कर देता है तो वह प्रक्रिया क्या कहलाती है, समायोजन कहलाती है, ठीक है। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट है व्याख्या सहित। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं। जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के किस स्तर पर बच्चे लंबाई व भार जैसे गुणात्मक आधारों पर वस्तुओं को व्यवस्थित कर पाते हैं, परंतु अमूर्त संरचनाओं की संक्रियात्मक में कठिनाई महसूस करते हैं। ठीक है, question number five very important है। चलिए यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी, ऑप्शन तीसरा मूर्त सक्रियात्मक। देखिए स्विट्जरलैंड के प्रसिद्ध मनोवैज्ञानिक जीन पियाजे कहाँ के थे? स्विट्जरलैंड के, ठीक है। उन्होंने अपने संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत में संज्ञानात्मक विकास की चार, ठीक है, चार अवस्थाओं का वर्णन किया है। इसमें है इंद्रिय जनित नामक अवस्था जन्म यानी दो वर्ष तक है, ठीक है। पूर्व सक्रियात्मक अवस्था दो से सात, ठीक, दो से सात वर्ष है। यो मूर्त सक्रियात्मक अवस्था जो है वो सात से ग्यारह है, जबकि चौथे की बात करें तो वो ग्यारह वर्ष से आगे के लिए लागू होता है, ठीक है। सो यहाँ पे जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी। चलिए question number six very important है। लेव वाइगोत्स्की के सिद्धांतों के अनुसार व्यक्तिगत वाक। क्वेश्चन नंबर छः, देखिए दिमाग लगाइए, सीटेट एग्जाम है, आपको क्लियर करना है। सो यहाँ पे जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन वन, यानी बच्चे को अपनी सोच विनियमित करने में मदद करता है, ठीक है। लेव वाइगोत्स्की के सिद्धांत के अनुसार बच्चों की व्यक्तिगत वाक बच्चों को अपनी सोच विनियमित करने में मदद करती है। सोवियत रूस के प्रसिद्ध मनोवैज्ञानिक हैं, ठीक है, कहाँ के हैं? सोवियत रूस के हैं। ओके, इन्होंने क्या है कि सामाजिक विकास से संबंधित सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। इस सिद्धांत में उन्होंने बताया कि बालक के प्रत्येक प्रकार के विकास में उसके समाज का विशेष योगदान होता है, ठीक है। तो भैया समाज का योगदान होगा तो भी बच्चे को अपनी सोच विनियमित करने में मदद मिलेगी। वेरी इंपॉर्टेंट है। लेव वाइगोत्स्की कहाँ के थे? ठीक है, ये थे आपके सोवियत रूस के। चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन। देखिए लेव वाइगोत्स्की के अनुसार शिक्षक बच्चों के अधिगम में किस प्रकार मदद कर सकते हैं? शिक्षक बच्चों के अधिगम में किस प्रकार मदद कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे मदद, अब यहाँ पे उपयुक्त इनाम देकर कर लें या सख्त सजा देकर या मदद की मात्रा व स्वरूप में बदलाव करके, उन्हें ब्लैक बोर्ड से सारे उत्तर नकल करवा के। तो यहाँ पे जो राइट ऑप्शन होगा खुद समझिए, यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी, यानी मदद की मात्रा व स्वरूप में बदलाव करके, ठीक है, अधिगम में मदद हम कर सकते हैं। बच्चों को सहयोगात्मक समस्या समाधान यानी अर्थात बच्चे अपने शिक्षक के निर्देशानुसार अपने साथियों की सहायता से उन समस्याओं का समाधान कर पाते हैं जिन्होंने पहले अपने कक्षा में देखा हो, ठीक है। यानी यहाँ पे मान लीजिए कक्षा पाँच में कोई बच्चा है, कक्षा चार में, ठीक है, तो चार वाला जो समाधान करेगा वो कक्षा पाँच वाले बच्चों को देखकर, ओके। चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है क्वेश्चन नंबर आठ, देखते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी टफ क्वेश्चन पूछा गया था। चलिए, पूजा अपनी दोस्त को कहती है कि हमें कक्षा के नियमों का पालन करना चाहिए वरना शिक्षिका हमें बाहर खेलने की अनुमति नहीं देंगी। पूजा लॉरेंस कोहलबर्ग के नैतिक विकास के किस चरण में है? देखिए यहाँ पे पूछ रहा है नैतिक विकास के किस चरण में है, ठीक है, नैतिक विकास की बात हो रही है। तो यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन वन, यानी आज्ञा पालन एवं दंड अभिविन्यास, ठीक है, वरना शिक्षिका हमें बाहर खेलने की अनुमति नहीं देगी। ये लॉरेंस कोहलबर्ग के नैतिक सिद्धांत के आज्ञा पालन एवं दंड अभिविन्यास चरण को दर्शाता है, ठीक है। नैतिक विकास के इस चरण में बालकों के मन में आज्ञा पालन का भाव दंड पर आधारित होता है। कोहलबर्ग का मानना कि कोई बालक यदि स्वीकृत व्यवहार अपनाता है तो इसका प्रमुख कारण दंड से स्वयं को बचना है, ठीक है। तो ऑप्शन ए सही होगा, यहाँ पे नैतिक विकास का पालन किया जा रहा है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर आठ का ऑप्शन वन सही होगा। चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पे, हावर्ड गार्डनर के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं? देखिए यहाँ पे नहीं शब्द लगा, वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। हावर्ड गार्डनर के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? क्वेश्चन नंबर नौ, देखिए यहाँ पे है बुद्धिमत्ता को परिपोषित व विकसित किया जा सकता है। बुद्धिमत्ता किसी एक सामान्य खंड से हावी नहीं होती, अपितु कई प्रकार की होती है, ठीक है। बुद्धिमत्ता को एकांकी आयाम में सहबद्ध नहीं किया जा सकता, ठीक, जबकि यहाँ पे किया जा सकता है, तो ये ऑप्शन भी गलत होगा। बुद्धिमत्ता किसी एक सामान्य खंड से हावी नहीं होती, ठीक है, तो ये भी ऑप्शन गलत है। बुद्धिमत्ता को परिपोषित व विकसित किया जा सकता है, ठीक है, तो ये ऑप्शन भी गलत है। बुद्धिमत्ता एक स्थिर तथा अस्थायी विशेषता है, ठीक है, तो ऑप्शन ए सही होगा। हावर्ड गार्डनर, ठीक है, अगर हम बात करें तो उन्नीस सौ तिरासी में बुद्धि के एक नवीन सिद्धांत का प्रतिपादन किया, जिसे गार्डनर के बहुबुद्धि सिद्धांत के नाम से जाना जाता है, ठीक है। इस सिद्धांत के अनुसार बुद्धि का स्वरूप एकांकी न होकर बहुकारकीय होता है तथा प्रत्येक बुद्धि एक दूसरे से अलग होती है। बुद्धिमत्ता को परपोषित व विकसित किया जा सकता है, तो ऑप्शन यहाँ पे देखिए बहुत ही सही है, ठीक है। बुद्धिमत्ता एक स्थिर तथा अस्थायी विशेषता है, ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन ये सही नहीं है, ठीक है। क्वेश्चन के हिसाब से ऑप्शन ए सही नहीं है, और अगर हम बात करें हावर्ड गार्डनर के अनुसार तो ये तीनों ऑप्शन सही होंगे। ओके, चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक बाल केंद्रित शिक्षा में क्वेश्चन नंबर दस, देखिए यहाँ पे क्या है कि शिक्षिका की कोई भूमिका नहीं होती, ठीक है, तो ये पहले ही गलत हो जाएगा। शिक्षिका की सक्रिय भूमिका होती है तथा विद्यार्थी निष्क्रिय होता है, ठीक है, तो ये भी ऑप्शन गलत है। विद्यार्थियों की सक्रिय भूमिका होती है तथा शिक्षिका निष्क्रिय होती है, तो ये भी ऑप्शन गलत है। शिक्षिका व विद्यार्थी दोनों की सक्रिय भूमिका होती है, तो ऑप्शन फोर क्या है, ऑप्शन फोर सही होगा। अगर हम बात करें तो बाल केंद्रित शिक्षा में छात्रों को विशेष महत्व दिया जाता है तथा शिक्षण प्रक्रिया की समस्त क्रियाओं का केंद्र बिंदु छात्र होता है, ध्यान दीजिएगा। चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे है, कथन है कक्षाओं में लड़के गणित व विज्ञान में लड़कियों से कहीं बेहतर प्रदर्शन करने की क्षमता रखते हैं। कारण आर, लड़कों में लड़कियों की अपेक्षा गणितीय तर्क व वैज्ञानिक क्षमताएं सहज रूप से मौजूद होती हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पे कह रहा है कि कक्षाओं में लड़के गणित विज्ञान में लड़कियों से कहीं बेहतर प्रदर्शन करने की क्षमता रखते हैं, ये भी गलत है। लड़कों में लड़कियों की अपेक्षा गणितीय तर्क व वैज्ञानिक क्षमताएं सहज रूप से मौजूद होती हैं, ठीक है, तो ये भी गलत है। इस हिसाब से इसका ऑप्शन फोर यानी ए और आर क्या है, दोनों गलत हैं, ठीक है। यहाँ पे क्या है, लैंगिक पूर्वाग्रह को दर्शाते हैं, ठीक है, यहाँ पे लैंगिक पूर्वाग्रह है, सामान्यतया पूर्वाग्रह एवं रूढ़िबद्धता के कारण दोनों ही कथनों में लैंगिक भेदभाव दिखाई देता है, इसलिए ये ऑप्शन दोनों गलत होगा, ठीक है। जहां पे लैंगिक भेदभाव हो वो ऑप्शन क्या है, बिल्कुल गलत है। चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 किस पर जोर देती है? देखिए यहाँ पे ऑप्शन ए सही होगा, पाठचार्य का लचीलापन, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। मूल्यांकन का केंद्र क्या होना चाहिए? देखिए अधिगमकर्ता क्या नहीं कर सकता इसका चित्रण करना, ठीक है, ये भी ऑप्शन गलत है। कक्षा के दूसरे बच्चों की तुलना में अधिगमकर्ता के प्रदर्शन का स्पष्टीकरण करना, ये भी ऑप्शन गलत है। मानक वर्ग में बच्चे की लेबलिंग करना, ये भी ऑप्शन गलत है, ठीक है। अधिगमकर्ता क्या और कैसे सीख रहा है इसका वर्णन करना, ठीक है, तो ऑप्शन फोर क्या है, ऑप्शन फोर ये सही होगा। देखिए मूल्यांकन शिक्षक एवं शिक्षार्थी दोनों के लिए पुनर्बलन की कार्य करता है, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन नंबर तेरह, ये आपके पिछले एग्जाम में पूछा गया है। चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प एक सामाजिक रचनावादी कक्षा कक्ष जिसमें बच्चों की व्यक्तिगत जरूरतों का ध्यान रखा जाता है की व्याख्या करता है? अब देखिए यहाँ पे जो ऑप्शन है बैठने की तय व्यवस्था, ठीक है, तो ये ऑप्शन भी गलत है। दूसरा है कि शिक्षकों का केवल निर्देश देना व बच्चों से पूर्ण आज्ञा पालन की अपेक्षा करना, ठीक है, तो ये भी ऑप्शन गलत होगा। तीसरा है बच्चों द्वारा तथ्यों का स्मरण करना, तो ये भी ऑप्शन गलत है। ऑप्शन फोर है कि बच्चों को आपस में चर्चा करते हुए समूह में कार्य करना, तो ये ऑप्शन फोर क्या है, ऑप्शन फोर सही होगा। इससे क्या है कि प्रश्न पूछने तथा प्रकरण संबंधी चर्चा करने आदि की स्वायत्तता दी जाती है की व्याख्या करता, ठीक है, तो ऑप्शन फोर क्या, ऑप्शन फोर सही होगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा प्रश्न कक्षा में समालोचनात्मक सोच को बढ़ावा देने का सही उदाहरण है? यहाँ पे देखिए 325 और 486 को जमा करना, ठीक है, तो ये भी गलत है। ऑप्शन टू है कि बाल विवाह प्रतिबंध अधिनियम किस वर्ष में पारित किया गया था, ये भी गलत है। ऑप्शन सी शोषण को परिभाषित कीजिए, ये भी गलत है। ऑप्शन फोर अपने शहर में प्रदूषण के विभिन्न कारणों का विश्लेषण कीजिए और प्रदूषण करने के विभिन्न उपाय सोचिए, क्वेश्चन नंबर फोर, ठीक है। कक्षा में समालोचनात्मक सोच को बढ़ावा देने का सही उदाहरण यही है अगर हम बात करें तो, ठीक है। क्रिटिकल थिंकिंग, इसे कहते हैं क्रिटिकल थिंकिंग। इंग्लिश में अगर रहेगा ना तो काफ़ी इजी होता है, ठीक है, कोई भी। हिंदी में यहाँ पे समालोचनात्मक, इंग्लिश में क्या है, क्रिटिकल थिंकिंग, ठीक है, तो है ना काफ़ी आसान। किसी वस्तु या कारक के विषय में विस्तृत जानकारी, उसके कारण, गुण, लाभ, समस्या, समाधान आदि के विषय में पूर्ण ज्ञान को दर्शाती, तो option four is a right option होगा। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
निम्न में से कौन सा विद्यालयों में समावेशन की संस्कृति को दर्शाता है? ठीक है, क्वेश्चन नंबर सोलह। देखिए यहाँ पे विद्यार्थियों की जरूरतों को पूरा करने के लिए विभेदी आकलन को बढ़ावा दिया जाता है। ठीक है, तो ऑप्शन ए ही सही होगा। देखिए विद्यार्थियों की जरूरतों को पूरा करने के लिए विभेदी आकलन को बढ़ावा दिया जाता है। ठीक है, समावेशन की संस्कृति को दर्शाता है। अगर हम बात करें तो सभी को समान रूप से सीखने तथा आगे बढ़ने के अवसर प्रदान करना आदि विद्यालयों में समावेशन की संस्कृति को दर्शाता है। ठीक है, so option A is the right option होगा। ओके, चलिए अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर सत्रह देखते हैं। सांस्कृतिक रूप से विविध विद्यार्थियों वाली कक्षा में एक शिक्षिका को निम्नलिखित में से किससे बचना चाहिए? देखिए चर्चा में विविध संस्कृतियों के उदाहरण लाना या प्रभावी संस्कृत के लिए उपयुक्त पाठ्यक्रम और शिक्षण शैली विकसित करना। ऑप्शन थ्री है विद्यार्थियों को अपनी संस्कृति की अनूठी विशेषताओं को साझा करने के लिए प्रोत्साहित करना, विद्यार्थियों के बीच सम्मान और स्वीकृति को बढ़ाना। ठीक है, तो ये भी गलत है, आपका ऑप्शन थ्री भी गलत होगा। ठीक है, ऑप्शन टू सही है, प्रभावी संस्कृत के लिए उपयुक्त पाठ्यक्रम और शिक्षण शैली को विकसित करना। ऑप्शन वन चर्चा में विविध संस्कृतियों के उदाहरण लाना, ये भी गलत है, तो ऑप्शन टू इज सही होगा। ठीक है, यहाँ पे पाठ्यक्रम और शिक्षण शैली के बारे में बात हो रही है। ठीक है, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट आपके संस्कृत रूप से विविध के लिए शिक्षक को क्या किससे बचना चाहिए। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर अठारह, निम्नलिखित में से किससे विद्यार्थी की अक्षरों और शब्दों को पढ़ने, उनके व्याख्या करने और उन्हें समझने की क्षमता सीधे प्रभावित होती है? क्वेश्चन नंबर अठारह, देखिए यहाँ पे लेखन वैकल्प से तो नहीं होगा, ठीक है, गति समन्वय वैकल्प से भी नहीं होगा, गुणज वैकल्प से भी नहीं होगा, तो ऑप्शन सी सही होगा, यानी वाचन वैकल्प। ठीक है, अधिगम अक्षमता विद्यार्थी को अक्षरों और शब्दों को पढ़ने, उनकी व्याख्या करने और उन्हें समझने की क्षमता को सीधे प्रभावित करती है। ठीक है, इस अधिगम अशक्तता से ग्रसित बच्चे शब्दों का स्पष्ट उच्चारण करने एवं अपने विचारों को धारा प्रवाह रूप से व्यक्त करने में कठिनाई अनुभव करते हैं। ठीक है, ऑप्शन सी बहुत ही इंपॉर्टेंट है सभी के लिए। चलिए अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर उन्नीस, गतिक दिव्यांगता वाले विद्यार्थियों का सफल समावेशन सुनिश्चित करने के लिए निम्न में से किससे बचना चाहिए? ठीक है, तो यहाँ पे देखिए बैठक की व्यवस्था में उचित समायोजन करना, तो ये ऑप्शन गलत होगा। विद्यार्थियों की आवश्यकताओं के अनुसार अनुकूलन करना, तो ऑप्शन तीन भी गलत है। विद्यालय के सभी क्षेत्रों को रैंप और लिफ्टों से समतल करना, ये भी गलत है। ऊपरी मंजिल पर कक्षाओं, पुस्तकालयों और प्रयोगशालाओं का आवंटन करना, ठीक है, तो ऑप्शन ए क्या है, ये आपका सही होगा। देखिए गति दिव्यांगता के कारण बच्चा सूक्ष्म गतिक कौशलों में निपुण नहीं हो सकता। ठीक है, इसकी वजह से चलने, दौड़ने, लिखने और बोलने की निपुणता आदि पर प्रभाव पड़ता है। ओके,